हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ज्ञान पे। तो आज हम यहाँ पर आपके जो BSc 2nd Year Maths में आपका जो सेकंड पेपर होता है डिफरेंशियल इक्वेशन यानी अवकल समीकरण वाला, उसमें आप सबको पता है आपकी दो बुकें चलती है, तो अवकल समीकरण की और सेकंड बुक होती है आपकी आंशिक अवकल समीकरण यानी पार्शियल डिफरेंशिएशन इक्वेशन। तो उस वाली बुक में जो आपका सेकंड चैप्टर उसमें एक टॉपिक आता है आपके, यहाँ पर देखेंगे चारपिट मेथड, यहाँ पर चारपिट विधि जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट विधि है, उस विधि से यहाँ पर रिलेटेड एक क्वेश्चन है जो आपके यहाँ पर आप देखेंगे यूनिट नंबर फोर्थ में इसका एक क्वेश्चन बनता है। आप देखेंगे अपनी यूनिवर्सिटी में तो यूनिट नंबर फोर्थ में यहाँ पर इसका जो सेक्शन बी में, सेक्शन बी जिसमें लगभग पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आता है, उसमें इसके आने के काफ़ी चांस बने रहते हैं और कुछ सालों से यहाँ पर इसमें से एक क्वेश्चन यहाँ पर यूनिट नंबर फोर्थ में यहाँ पर पूछा जाता है। तो आज इससे रिलेटेड हम यहाँ पर क्वेश्चन करने वाले हैं, तो इसलिए आज की क्लास यहाँ पर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इससे पहले मैंने यहाँ पर आपकी जो इसी बुक में आपकी एक विधि होती है मोंगे मेथड यानी मोंगे विधि, उससे हमने यहाँ पर सॉल्व करवाया था, जिसके यहाँ पर सेक्शन सी में यहाँ पर आने के उसके चांस बने रहते हैं। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसे जरूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पर आप चारपीट विधि हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हम एक बात और यहाँ पर बता दें कि हमने यहाँ पर लगभग आपके जो डिफरेंशियल इक्वेशन वाले में आपका फर्स्ट चैप्टर होता है आपके प्रथम कोटि एवं प्रथम घात के अवकल समीकरण यानी first order and first degree equation, उसमें लगभग आठ विधियाँ होती है आपकी चर पृथक्करण विधि, समघात समीकरण, आपके रैखिक अवकल समीकरण, बर्नौली समीकरण, यथार्थ अयथार्थ, ऐसे सभी हमने जितने भी उसके टॉपिक्स की क्लासेस हमने बना रखी है, जो कि आपको हमारे जो सेकंड चैनल है एस एम कोचिंग पॉइंट पे वहाँ पर आपको प्रोवाइड हो जाएगी। उसके प्लेलिस्ट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। उसके अलावा जो बाकी के चैप्टर रहते हैं उसकी हम यहाँ पर वीडियो नहीं बना पाए थे, जैसे कि यहाँ पर जो यूनिट नंबर सेकेंड और थर्ड में यहाँ पर आपके क्वेश्चन बनते हैं जैसे सी एफ और पी आई के, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स बोल भी रहते हैं कि क्योंकि कुछ काफ़ी स्टूडेंट्स के यहाँ पर जो कल यहाँ पर यूनिवर्सिटी एग्जाम है यहाँ पर, और काफ़ी स्टूडेंट्स हमसे लगातार कमेंट करके बोल रहे थे कि सर यहाँ पर आप सी एफ और पी आई के भी क्वेश्चंस करा दीजिए। तो हम आपको बताना चाहते हैं कि जो सी एफ और पी आई के क्वेश्चंस रहते हैं उनमें काफ़ी मेथड यहाँ पर आपको सीखने होते हैं, जिन मेथड को यहाँ पर लगभग एक दो दिन में उनकी क्लासेस बनाना यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि उनमें हमें यहाँ पर डीपली यहाँ पर कराना होता है। इसलिए अभी हम यहाँ पर सी एफ और पी आई के क्वेश्चन नहीं करा पाएंगे। आप चाहे तो यहाँ पर आपको जो यूट्यूब पे कई सारी आपको जो सी एफ और पी आई की आप सर्च करेंगे तो सी एफ और पी आई की आपको कई सारी क्लासेस प्रोवाइड हो जाएगी, उन्हें आप देख सकते हैं। और जो आपके पिछले साल आपके क्वेश्चंस पूछे गए यूनिवर्सिटी एग्जाम में, आप उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कीजिए और उनसे रिलेटेड जितने भी यहाँ पर आपके क्वेश्चन हैं उन्हें सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। ओके, अब यहाँ पर हम बात करते हैं चारपिट सहायक विधि की यानी सी आई विधि की, जो कि क्या होता है, यहाँ पर आप इस इक्वेशन को याद कर लीजिएगा कि डी पी अपॉन में del F upon del X plus P D del F upon del Z equal to del D X upon में del F upon del Y Q del F upon del Z equal to, यहाँ पर आप देखेंगे आप डी जेड अपॉन में minus P del F upon del P Minus Q del F upon del Q equal to यहाँ पर डेल डी एक्स अपॉन में माइनस डेल एफ अपॉन में डेल पी। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे इक्वल इसी के इक्वल चल रहा है, यहाँ पर इसे हमने नीचे लिखा है लेकिन ये इसी के इक्वल है यहाँ पर कि इक्वल डी वाई अपॉन में यहाँ पर minus del F upon del Q equal to del F upon zero. इस बात का आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर डी और डेल में यहाँ पर यह अंतर होता है, क्योंकि यहाँ पर डी है वो तो आपकी अवकल समीकरण होती है और जो यहाँ पर आप देखेंगे डेल है वो आपकी आंशिक अवकल समीकरण होती है। डी और डेल में आपको अच्छी तरह से फ़र्क पता होगा क्योंकि आप सबने ये फर्स्ट ईयर में एक चैप्टर भी होता है पार्शियल डिफरेंशियल का, उसमें पढ़ रखा हो, तब भी हम आपको बता देते हैं। डी वाले फंक्शन जब भी आपको यहाँ पर डी अवकलन होता है तो उसमें जैसे मान लीजिए एक्स और वाई है, ये एक्स और वाई यहाँ पर मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिखे हुए हैं, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले एक्स का अवकलन करेंगे, फिर यहाँ पर इसको छोड़ के फिर वाई का अवकलन करेंगे, तो इस प्रकार हम अवकलन करते हैं। लेकिन जब डेल वाले अवकलन होते हैं कि जैसे मान लीजिए कि हमें वाई के सापेक्ष अवकलन करना है, तो इस कंडीशन में हम एक्स को क्या मानते हैं, अचल यानी कॉन्स्टेंट वैल्यू मानते हैं, और यहाँ पर हम वाई का अवकलन कर देंगे जो कि क्या आ जाएगा वन, तो यहाँ पर हमारा आंसर एक्स हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमारे यहाँ पर डेल और डी में यहाँ पर फर्क होता है। ओके, और अभी इसके हम क्वेश्चंस करने भी वाले हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इसकी जो सहायक समीकरण है इसे यहाँ पर याद कर लेना है, क्योंकि इसी से हमारे यहाँ पर क्वेश्चंस होने वाले हैं। जब आप इस इक्वेशन को यहाँ पर अप्लाई करेंगे, इन सभी वैल्यू को रख देंगे, तो आप कोई सी भी जब दो यहाँ पर स्टेप लेंगे, चाहे आप इसे ले लीजिए चाहे इसे ले लीजिए, किसी भी दो स्टेप की मदद से आपको क्या करना होगा, पी और क्यू की वैल्यू को निकालना होगा। और जैसे आप पी और क्यू की वैल्यू को निकाल लेंगे उसके बाद आपको इस फॉर्मूले में रखना होगा D Z equal to P D X plus Q D Y में। ओके, यहाँ पर आपको पी और क्यू की वैल्यू को रख देना, जिससे आपका आंसर यहाँ पर फाइनली आ जाएगा। तो अब यहाँ पर हम इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन कराते हैं जो कि काफ़ी बार यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछा गया है और इस साल भी इसके आने के काफ़ी चांस यहाँ पर बने रहते हैं। तो इस क्वेश्चन का मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर लगा लीजिएगा, जो कि क्या है, सॉल्व यानी हल कीजिए। आपके क्वेश्चन इस प्रकार से आएगा कि चारपीट विधि से यहाँ पर इसे सॉल्व कीजिए। ओके, तो यहाँ पर आप देखिएगा जो कि क्वेश्चन क्या है, P X Y plus P Q plus Q Y equal to Y Z. यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप क्या आ जाती है, इससे हम फंक्शन इक्वल हो जाता है। यहाँ पर आप देखिएगा function equal to P X Y plus P Q plus Q Y minus Y Z equal to zero यहाँ पर हमारे आ चुका है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर इस फॉर्मूले में हमें यहाँ पर रखना होगा। इस फॉर्मूले के लिए हमें यहाँ पर कुछ कंडीशन की यहाँ पर जरूरत होगी, जैसे कि आप देखिएगा del F upon del X यहाँ पर हमें निकालना होगा, हमें यहाँ पर del F upon del Z भी निकालना होगा, del F upon del Y भी निकालना है, del F upon del P, del F upon del Q, और भी यहाँ पर आप देखेंगे डेल एफ अपॉन जीरो, यहाँ पर इन सभी स्टेप हमें यहाँ पर निकालनी होगी। यहाँ पर आप देखिएगा सबसे पहले हम यहाँ पर del F upon del X निकालना चाहते हैं। इसका मतलब यहाँ पर आपको जो ये पूरा फंक्शन है इसका आपको किसके सापेक्ष यहाँ पर आंशिक अवकलन करना है। यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा यहाँ पर डेल दे रखा है, डेल मतलब आंशिक अवकलन यानी पार्शियल डिफरेंशिएशन हो रहा है इसका। ओके, तो एक्स के सापेक्ष जब इसका आप आंशिक अवकलन करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर एक्स आ रहा है तो एक्स का यहाँ पर अवकलन क्या हो जाएगा, यहाँ पर वन हो जाएगा और यहाँ पर बाकी क्या बच जाता है पी वाई। और उसके अलावा इन सभी स्टेपों में यहाँ पर आपके एक्स नहीं दे रखा है तो इन पूरे का अवकलन क्या हो जाएगा जीरो, यानी हमारे क्या आ जाता है यहाँ पर पी वाई यहाँ पर आ जाता है।
उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा कि इसी फंक्शन का अब हम यहाँ पर जेड के सापेक्ष यहाँ पर पार्शियल डिफरेंशिएशन करना होगा। तो कैसे होगा, यहाँ पर देखिए जेड कहाँ आ रहा है, यहाँ पर जेड आ रहा है, तो इसका क्या हो जाएगा, माइनस वाई हो जाता है, बाकी इन सब में जेड नहीं है तो इनका अवकलन जीरो। ओके, उसके बाद यहाँ पर क्या होगा कि क्यू के सापेक्ष होगा, तो यहाँ पर आप देखिएगा क्यू कहाँ पर आ रहा है, एक तो यहाँ पर और एक यहाँ पर आ रहा है। इसके साथ में क्या है, यहाँ पर पी प्लस वाई, तो यहाँ पर पी प्लस वाई यहाँ पर आपके आ चुका है। फिर यहाँ पर क्या है, आपके इस पूरी इक्वेशन का y के सापेक्ष यहाँ पर होगा, तो यहाँ पर आप देखिए y कहाँ पर है, तो यहाँ पर y दे रखा है, यहाँ पर भी y दे रखा है, यहाँ पर भी y है, तो इसके साथ में यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर पी एक्स आ रहा है, फिर प्लस क्यू, फिर माइनस जेड, तो यहाँ पर इसका अवकलन हो चुका है। फिर यहाँ पर आप देखिएगा del F on del P, तो यहाँ पर पी कहाँ रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर, तो इसके साथ में क्या दे रखा है एक्स वाई प्लस क्यू, तो यहाँ पर ये स्टेप आ चुकी है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा कि यहाँ पर आपकी जो सारी वैल्यू आई है उसको आपको आपको कहाँ रखना है, इस इक्वेशन में यहाँ पर आपको रख देना है। सबसे पहले हम इस इक्वेशन को यहाँ पर क्वेश्चन में लिखते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें हम यहाँ पर कौन से मेथड लगाने वाले हैं। यहाँ पर हमारा जो चारपिट सहायक विधि वाली यहाँ पर, जिसमें हम यहाँ पर ये पूरा फॉर्मूला यहाँ पर लिख देते हैं। अब जो अभी हमने यहाँ पर वैल्यूज़ निकाली है उस वैल्यूज़ को यहाँ पर आपको रखना होगा। जैसे del F upon del X की वैल्यू अभी हमने क्या निकाली, आप देखिएगा पी वाई निकाली। फिर यहाँ पर क्या दे रखा है P del F upon Z del Z, तो यहाँ पर del F upon del Z कहाँ दे रखा है, यहाँ पर माइनस वाई दे रखा है। और यहाँ पर साथ में क्या है, यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर पी भी दे रखा है, तो इस पी को माइनस वाई से मल्टीप्लाई करना होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस पी वाई यहाँ पर आपके आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर del F upon del X का तो पी वाई, और यहाँ पर इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो माइनस पी वाई यहाँ पर आ जाएगा। वैसे ही यहाँ पर आपको सभी स्टेपों में क्या है, सभी इक्वेशन को रख देना है। जैसे del F upon del Y की वैल्यू ऊपर रख दीजिएगा, del del F upon del Z की ऊपर वैल्यू दे रखी है उसको क्यू से मल्टीपल कर दीजिएगा। यहाँ पर del F upon del P की हमने ऊपर वैल्यू निकाली उसको माइनस पी से मल्टीपल कर दीजिएगा। ऐसे यहाँ पर सभी स्टेपों को यहाँ पर आपको निकाल लेना है। जैसे यहाँ पर आप सभी स्टेपों को निकालेंगे तो हमारे यहाँ पर ये इक्वेशन आ जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर क्या होगा, पी वाई से यहाँ पर माइनस पी वाई कट होगा, क्या आ जाएगा नीचे जीरो यहाँ पर आपके आ जाता है। जैसे आप इसे सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर आपकी ये पूरी इक्वेशन यहाँ पर बन के आ जाती है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब इस पूरी स्टेपों में से आपको दो इक्वेशन ले लेनी है, जैसे हम यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन यहाँ पर ले लेते हैं। तो इन दोनों को हम यहाँ पर इक्वल करते हैं, जैसे फर्स्ट एंड सेकंड से यहाँ पर क्या दे रखा है D P upon zero equal to equal to में यहाँ पर डी क्यू अपॉन में P X plus Q minus Z minus Q Y यहाँ पर आपको दे रखा है। अब आप इसे सॉल्व करेंगे, जब इसका क्रॉस मल्टीपल करेंगे तो आप देखिएगा यहाँ पर ये इक्वल टू के जीरो आ जाएगा और ये यहाँ पर रह जाता है, और जो ये पूरा फंक्शन है वो भी इक्वल टू के उधर जाएगा तो ऑटोमेटिक आपका क्या आ जाएगा, D P equal to zero यहाँ पर आ जाता है। फिर इसका हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन यानी समाकलन करते हैं, तो इसका इंटीग्रेशन करने पे क्या आएगा, डी पी का पी आ जाता है। फिर एक कांस्टेंट वैल्यू भी आती है यानी अचर वैल्यू, तो उससे हमने यहाँ पर ए रख दिया है, तो पी इक्वल टू क्या आ चुका है आपके ए आ चुका है। और अब आपको क्या करना है, जो शुरुआत में हमारे क्वेश्चन में इक्वेशन दे रखी थी आप देखिएगा ये वाली स्टेप यहाँ पर इसकी मदद हमें यहाँ पर लेनी होगी। तो यहाँ पर क्या करते हैं, हम जानते हैं कि यहाँ पर जो P X Y plus P Q plus Q Y equal to क्या होता है, वाई जेड होता है। इसमें इक्वेशन रख दीजिए जहाँ भी पी दे रखा है। अब आपको वहाँ क्या रखना होगा, ए रखना होगा। यहाँ पर ए रख दिया, यहाँ पर भी ए रख दिया।
इस यहाँ पर Q Y equal to Y Z, तो ये तो वैसा का वैसा ही। फिर यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर ए क्यू और यहाँ पर क्यू वाई, इसमें से हम क्यू को कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में क्या आ जाएगा ए प्लस वाई आ जाएगा, और यहाँ पर जो ए ए एक्स वाई दे रखा है इसको हम इधर ले आते हैं, तो यहाँ पर आप देखिएगा Y Z minus A X Y यहाँ पर आपकी आ जाता है। और यहाँ पर जो ए प्लस वाई है ये कहाँ चल जाएगा, इसके अपॉन में आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Y Z minus A X Y upon में ए प्लस वाई यहाँ पर आ चुका है, जो कि क्या हो जाता है हमारी क्यू की इक्वेशन यहाँ पर निकल के आ चुकी है। अब यहाँ पर हमने क्यू की वैल्यू भी निकाली है, आप देखिएगा पी की वैल्यू भी आ चुकी है और क्यू की वैल्यू भी आ चुकी है। जब आपकी पी और क्यू की वैल्यू निकल जाती है तो मैंने अभी आपको ऊपर बताया था कि उससे आपको D Z equal to P D X plus Q D Y की इक्वेशन में आपको रखना होता है। तो हम इसे रख देते हैं। यहाँ पर देखेंगे पी की जगह क्या आया था, अभी हमने ए निकाला था, क्यू की जगह क्या आया था Y Z minus A X Y upon में ए प्लस वाई आया था, उसे हम यहाँ पर रख देते हैं। फिर से आपके आगे सॉल्व कीजिए तो इन दोनों स्टेप में से हम वाई को कॉमन ले लेते हैं, ब्रैकेट में क्या आ जाएगा जेड माइनस ए एक्स यहाँ पर आपके आ जाएगा, जिसके आप देख सकते हैं। और यहाँ पर हम ए डी एक्स है इसको इक्वल टू के इधर लाएंगे तो ये माइनस का ए डी एक्स यहाँ पर आपके हो जाएगा, जिसके यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद में क्या है यहाँ पर जेड माइनस ए एक्स है, इसको कहाँ ले आएंगे हम, इनके अपॉन में आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा कि Z minus A X equal to में वाई अपॉन में A plus Y D Y यहाँ पर आपके आ चुका है। फिर से आगे सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो वाई दे रखा है इसमें प्लस ए करते हैं, इसमें क्या करते हैं माइनस ए हम यहाँ पर करते हैं। आप देखिएगा A plus Y minus A यहाँ पर आपके आ चुका है। अब इस स्टेप के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो जेड माइनस ए एक्स है इसको टी मान लेते हैं और जो ए प्लस वाई इसको यू मान लेते हैं, जिससे ये आसान तरीके से यहाँ पे ये सॉल्व हो पाए। तो जैसे आपने Z minus A X equal to T माना है, अब इसका अवकलन भी करना होता है तो ये क्या हो जाएगा Z minus D Z minus A D X equal to D T आ चुका है। और जब आप इसका अवकलन करेंगे तो क्या आ जाएगा D Y equal to D U यहाँ पर हमारे आ जाएगा। अब जो भी हमने स्टेप में वैल्यू निकाली उसको आपको इस इक्वेशन में यहाँ पर रख देना है। कैसे रखेंगे, यहाँ पर D Z minus A D X, इसकी जगह हमने क्या निकाला डी टी, इसे हम यहाँ पर रख दिया। तो यहाँ पर Z minus A X equal to T, तो इसे हमने यहाँ पर रख दिया है। ओके, उसके बाद में यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर ए प्लस वाई और यहाँ पर भी ए प्लस वाई, इन दोनों को अगर हम यहाँ पर एक सेपरेट कर दे, जैसे ए, एक बार तो हम क्या करेंगे ए प्लस वाई को हम इसके अपॉन में ए प्लस वाई के लेंगे, फिर उसके बाद में हम इस माइनस ए को कहाँ लेंगे A upon A plus A Y के साथ हम यहाँ पर लेंगे। तो यहाँ पर जो ए प्लस वाई अपॉन में ए प्लस वाई रहेगा तो ये क्या बना देगा वन, फिर यहाँ पर माइनस में ए, ए के अपॉन में क्या आ जाएगा ए प्लस वाई यहाँ पर आपके आ जाएगा और बा-, बाहर यहाँ पर डी वाई रहता है। फिर आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर जो डी वाई इससे वन से मल्टीपल हो जाएगा तो डी वाई यहाँ पर आ चुका है, माइनस में यहाँ पर क्या आएगा ए अपॉन में ए प्लस वाई, और ए प्लस वाई को आपने अभी क्या माना था यू माना था, तो इसकी जगह हम यू रख देते हैं और डी वाई की जगह आप क्या रखना होगा यू रखना होगा, डी यू रखना होगा, तो डी यू हम यहाँ पर रख देते हैं। फिर आगे इसके बाद आपको इसका इंटीग्रेशन करना है यानी समाकलन करना है। तो यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर ये टी लिखा हुआ है, इसे आप टी लिख लीजिएगा।
ओके, तो वन अपॉन टी का अवकल समाकलन इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, लॉग टी हो जाएगा, डी वाई का क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ए अपॉन यू है तो इसका क्या हो जाएगा, ए लॉग यू हो जाएगा। इसके साथ यहाँ पर आपकी कांस्टेंट वैल्यू भी आती है, वो हम यहाँ पर अगर सारे फंक्शन आपके लॉग में चल रहे थे, यहाँ पर जो हमारा कांस्टेंट वैल्यू उसे भी लॉग में आता है तो क्या आता है आपके लॉग बी यहाँ पर आपके आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा टी हमने किसको माना था और यू किसको माना था, उसकी वैल्यू को आपको रखना होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे टी हमने यहाँ पर जेड माइनस ए एक्स को माना था, यू हमने ए प्लस वाई को माना था, तो उन वैल्यू को यहाँ पर अब आपको रख देना है। यहाँ पर जैसे टी की जगह जेड माइनस ए एक्स और यहाँ पर यू की जगह ए प्लस वाई को यहाँ पर आपको रख देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे इस स्टेप को हम इक्वल टू किधर ले आते हैं तो ये प्लस का हो जाएगा और इस इक्वेशन को भी हम उधर ले आएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा और इक्वल टू के उधर यहाँ पर आप देख सकते हैं वाई यहाँ पर बच जाता है। अब यहाँ पर आप अच्छे से जानते हैं जो लॉग के आगे यहाँ पर वैल्यू होती है वो कहाँ चल जाती है, इसकी पावर बन जाती है। तो यहाँ पर जो ए है वो इसकी क्या बन जाएगा, पावर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ए यहाँ पर पावर हो चुकी है और यहाँ पर बाकी की स्टेप यहाँ पर सेम टू सेम रहती है। उसके बाद आप देखिएगा कि ये दोनों लॉग यहाँ पर किस में, प्लस में। जब भी दो लॉग यहाँ पर प्लस में होते हैं तो वो कैसे हो जाते हैं, मल्टीपल की फॉर्म में हो जाते हैं। यानी क्या लिख सकते हैं हम इसे, लॉग जेड माइनस एक्स और ए प्लस वाई की पावर ए, इसे हम यहाँ पर मल्टीपल की फॉर्म में लिख सकते हैं। और ये वाला लॉग किस में दे रखा है, माइनस में दे रखा है। और जब माइनस में होता है तो वो कहाँ चल जाता है, डिवाइड में चल जाता है। तो यहाँ पर अपॉन में डिवाइड में बी यहाँ पर आपके आ चुका है। इक्वल टू क्या रहता है, ये वाई यहाँ पर आपके आ जाता है। फिर यहाँ पर आप देखिएगा इसे आगे सॉल्व करना होगा तो जब ये लॉग है यहाँ पर इक्वल टू इधर जाएगा तो ये ई की पावर में चेंज हो जाता है। तो ये क्या हो जाएगा, ई की पावर वाई यहाँ पर आपके आ चुका है। और उसके बाद क्या होगा, ये बी इससे क्रॉस मल्टीपल यानी वज गुणा हो जाएगा तो क्या आ जाता है, Z minus A X A plus Y का whole A equal to B E की पावर वाई। और यही क्या हो जाता है, हमारा फाइनल आंसर निकल के आ चुका है। और ये जो क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा भी गया है यूनिवर्सिटी एग्जाम में। तो आप इससे एक तो इस क्वेश्चन को और साथ में इससे रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन है बुक में दे रखे हैं, बुक के एग्जाम्पल्स उन्हें आप जल्दी से सॉल्व कर लीजिएगा। ओके, अब बात करते हैं हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की। इस क्वेश्चन को भी आप ध्यान से देखिएगा और ये काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, पी प्लस क्यू फिर P X Q Y minus one equal to zero. ये भी उसी की तरह क्वेश्चन होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे हमने फंक्शन के इक्वल लिख दिया, F equal to P plus Q P X Q Y minus one यहाँ पर हमारे आ चुका है। अब यहाँ पर आपके जो फंक्शंस आया है उसका यहाँ पर सेपरेट सभी वैल्यू आपको निकालनी होगी। जैसे सबसे पहले del F upon del X निकालते हैं हम यहाँ पर। तो जब इसका आपको क्या कर देना है, सिंपली आंशिक अवकलन कर देना है। तो यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर एक्स दे रखा है और यहाँ पर पी प्लस क्यू तो पहले वैसा का वैसा ही रहेगा और यहाँ पर एक्स के साथ में पी दे रखा है तो यहाँ पर भी पी यहाँ पर आपके आ जाएगा। फिर यहाँ पर del F upon del Y निकाल लीजिएगा, इसी की मदद से del F upon del Z, अभी मैंने आपको ऊपर क्वेश्चन में बताया था किस प्रकार से निकालना होता है। फिर डेल एफ अपॉन पी निकाल लीजिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी पी दे रखा है, यहाँ पर भी पी दे रखा है, दोनों ही फैक्टर की फॉर्म में दे रखा है। तो यानी सबसे पहले हमें क्या करना होगा, पी प्लस क्यू को पहले रखिए, फिर इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो एक्स आ जाएगा। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर P X plus Q Y को आपको रखना है, इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो वन प्लस जीरो आ जाएगा। और जब आप इस पूरी स्टेप को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, इसको अंदर एक्स को मल्टीपल करेंगे तो P X plus Q X plus P X plus Q Y, और जब आप इसे भी सॉल्व करते हैं तो two P X plus Q X plus Q Y यहाँ पर आपके आ जाता है। उसी प्रकार यहाँ पर आप del F upon del Q भी निकाल लीजिएगा, वहाँ पर भी आपको सेम स्टेप ही करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको इसको छोड़ के फिर इसका अवकलन करना है। यहाँ पर आप देखिएगा जहाँ पर भी क्यू दे रखा है तो यहाँ पर इसके साथ वाई आ जाएगा, फिर इसको छोड़ के यहाँ पर आपको इसका यहाँ पर आंशिक अवकलन करना होगा। जैसे आप ये स्टेप करेंगे तो आपका del F upon del Q भी यहाँ पर निकल के आ जाएगा। इसके बाद हमें इसका क्या निकालना होगा, चारपिट सहायक विधि यहाँ पर लगानी होगी। उसमें आप फॉर्मूला अच्छी तरह से जानते हैं, अभी मैंने यहाँ पर आपको ऊपर फॉर्मूला बताया था, तो इसी फॉर्मूले को अभी हम वहाँ पर रख देना है। आप इस फॉर्मूले को यहाँ पर जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहाँ पर आपको दोबारा लिखना होगा, लेकिन मैं यहाँ पर डायरेक्ट आपके लिए लिख देता हूँ क्योंकि मैंने ऊपर आपको यहाँ पर समझा दिया था। ओके, तो उस फॉर्मूले को जैसे आप रखेंगे उसमें वैल्यू आपको रखनी होगी। वैल्यू अभी हमने ऊपर थोड़ी देर पहले अभी सभी की वैल्यू निकाल ली, del F upon del X, उन सभी वैल्यू को आप रखेंगे तो आपकी ये स्टेप यहाँ पर निकल के आ जाएगी। अब इसमें से कोई से भी आपको जिससे आप पी और क्यू की वैल्यू निकाल सकते हैं वो स्टेप आप यहाँ पर आपको रख देने। जैसे हम यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड स्टेप ले लेते हैं, यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को यहाँ पर आपको इक्वल रख देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर पी प्लस क्यू है, यहाँ पर भी पी प्लस क्यू है, तो यहाँ पर एक दूसरे कट हो जाएंगे। क्या आ जाएगा आपके डी पी अपॉन में P equal to D Q upon Q यहाँ पर आके आ चुका है। इसका सिंपली हमें इंटीग्रेशन यानी समाकलन कर देना है, तो वन अपॉन पी का log P, one upon Q का लॉग क्यू, फिर plus constant value log Q A यहाँ पर आपके आ चुकी है। यहाँ पर आप देखिएगा ये दोनों लॉग की फॉर्म में है तो और ये प्लस की फॉर्म में, तो ये आपके मल्टीपल की फॉर्म में आ जाएगा, तो लॉग ए क्यू यहाँ पर हमारे आ चुका है। फिर क्या होगा कि यहाँ पर लॉग से लॉग कट हो जाएगा, पी इक्वल टू क्या आ चुका है, ए क्यू यहाँ पर आ चुका है। यानी यहाँ पर हमने अभी पी की वैल्यू तो निकाल ली, अब हमें किसकी वैल्यू निकालनी है। अभी यहाँ पर आप देखिए पी की वैल्यू पूरी तरह से आपकी नहीं आई है क्योंकि पी की वैल्यू में क्यू भी नजर आ रहा है, इसलिए अभी हमें पी की वैल्यू को भी पूरी सेपरेट हमें निकालना है। उससे पहले यहाँ पर आप देखिएगा, आप ये स्टेप अच्छी तरह से जानते हैं जो कि हमारे क्वेश्चन में स्टेप है, ये ये हमारा क्वेश्चन है। ओके, तो इस इक्वेशन को यहाँ पर आपको पहले रख देना है और यहाँ पर जहाँ पर भी हमने पी की वैल्यू निकाली ए क्यू, पी की जगह क्या रखेंगे, यहाँ पर ए क्यू रख देंगे, यहाँ पर पी की जगह ए क्यू आ जाएगा, इसे यहाँ पर आपको रख देना है। ओके, उसके बाद में यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर इस स्टेप में से हम क्यू कॉमन ले लेंगे और इस स्टेप में से भी हम क्यू यहाँ पर कॉमन ले लेंगे। जैसे क्यू बाहर आएगा इसमें से भी क्यू कॉमन आ जाएगा, इसमें से भी क्यू कॉमन, तो वो बाहर आके क्या बना देगा, क्यू स्क्वायर यहाँ पर बना देगा। और यहाँ पर ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, one plus A, A Q A X plus Y Q square equal to A one आ चुका है। अब यहाँ पर हमारी क्यू स्क्वायर दे रखा है तो इस पूरी वैल्यू को कहाँ ले जाते हैं, हम वन के अपॉन में ले जाते हैं। जैसे ये वन के अपॉन में आएगा तो क्यू स्क्वायर इक्वल टू ये वैल्यू आ चुकी है। अब यहाँ पर आप देखिएगा ये स्क्वायर की फॉर्म में और हमें केवल क्यू की वैल्यू चाहिए, तो ये स्क्वायर जैसे इधर आता है तो वो क्या बना देता है, रूट बना देता है। तो क्यू इक्वल टू में वन अपॉन में रूट वन प्लस ए और रूट में ए एक्स प्लस वाई यहाँ पर आपकी आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर अभी हमने p की वैल्यू निकाली थी जो कि क्या थी, p equal to A Q. तो यहाँ पर अब आपको क्या है, ये जो q value दी अभी आपने निकाली है, इस q की वैल्यू को यहाँ पर आपको इसमें रख देना है। जैसे आप इसमें रखेंगे तो p equal to क्या आएगा, a upon में रूट वन प्लस ए और यहाँ पर root A X plus Y यहाँ पर आपके आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर हमारी ये क्यू की वैल्यू भी निकल के आ चुकी है और पी की वैल्यू भी निकल के आ चुकी है। अब दोनों ही पी और क्यू की वैल्यू आ जाती है तो जो हमारी इक्वेशन होती है D Z equal to P D X plus Q D Y, इस इक्वेशन में आपको इन समीकरण को यहाँ पर रख देना है। तो यहाँ पर हम पी की जगह ये वैल्यू आ जाएगी, क्यू की जगह यहाँ पर आपकी ये वैल्यू आ चुकी है जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर रूट में वन प्लस ए है, यहाँ पर रूट में भी वन प्लस ए दे रखा है, तो इसको हम दोनों को कॉमन लेके कहाँ यहाँ पर डी जेड के साथ यहाँ पर क्रॉस मल्टीपल कर देंगे, यानी वज्रगुणा कर देंगे। तो यहाँ पर ये स्टेप आ चुकी है, आप देख सकते हैं। इक्वल टू में क्या बचेगा आपके रू A D X plus D Y upon में रूट ए एक्स यहाँ पर वाई आ जाएगा। और यहाँ पर जो ए एक्स वाई दे रखा है इसको हम क्या रख देंगे, इक्वल यहाँ पर टी के हम यहाँ पर रख देंगे। और जब आप इसका अवकलन यानी डिफरेंशियल करेंगे, ए एक्स का ए डी एक्स आ जाएगा, वाई का डी वाई, टी का क्या हो जाएगा डी टी यहाँ पर हमारे हो जाता है। अभी जो भी आपने स्टेप निकाली उनको आपको इस इक्वेशन में यहाँ पर रखना होगा। यहाँ पर आप रखेंगे ए एक्स वाई की जगह यहाँ पर आप क्या रख देंगे, यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पर रूट टी यहाँ पर हमारे आ चुका है और ऊपर जो A D X plus D Y की जगह क्या आ जाएगा डी टी हम यहाँ पर रख देते हैं। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, इसका इंटीग्रेशन कर देना है। इंटीग्रेशन कैसे होगा, यहाँ पर अपॉन में रूट टी दे रखा है, तो यानी एक तरह से ये टी की पावर वन बाई टू दे रखी है। जैसे ये वन बाई टू ऊपर जाएगा आपके तो क्या बना देगा, माइनस टी की पावर माइनस हाफ यहाँ पर डी टी यहाँ पर आपके बना देगा। ओके, और फिर जब आप इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो किस प्रकार होता है इसका इंटीग्रेशन, टी की power minus half plus one upon में माइनस हाफ प्लस वन, यहाँ पर आप इस प्रकार से इसका इंटीग्रेशन होता है। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके टी की power one by two upon में वन बाई टू यहाँ पर आपके आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देखिएगा नेक्स्ट स्टेप में इसे हमने यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिया है टी की पावर हाफ अपॉन में वन बाई टू, साथ में कांस्टेंट वैल्यू भी यहाँ पर आपकी आ जाती है। उसके बाद में क्या होगा, यहाँ पर वन बाई टू है तो ये टू कहाँ चल जाएगा, ऊपर आ जाएगा, जिसके यहाँ पर आप देख सकते हैं। साथ में यहाँ पर जो टी की पावर हाफ है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, रूट टी हम लिख सकते हैं, क्योंकि हाफ पावर का मतलब रूट होता है यहाँ पर। और यहाँ पर हमने टी किसको माना था आप देखेंगे तो हमने यहाँ पर टी हमने यहाँ पर ए एक्स प्लस यहाँ पर वाई को माना था। तो यहाँ पर आपको इस टी की जगह क्या रख देना है, ए एक्स प्लस वाई रख देना है, प्लस बी यहाँ पर आके आ जाता है। और यही स्टेप हो यहाँ पर हमारी निकल के आ जाती है, जो कि क्या हो जाता है हमारा फाइनल आंसर हो जाता है। तो यहाँ पर आपकी चारपीट विधि से कुछ क्वेश्चन क्वेश्चंस थे जो हमने यहाँ पर आपको करवाए, इससे रिलेटेड और भी आपकी बुक में क्वेश्चंस हो, हो गए, यहाँ पर आप उसे जरूर सॉल्व कर लीजिएगा। इसके बाद ही यहाँ पर आप जितने भी यहाँ पर हमने प्रथम कोटि एवं प्रथम घात के अवकल समीकरण कराए उन्हें आप सॉल्व कीजिएगा। और बाद में हम बात करें तो सी आई जो पी सी एफ और जो पी आई के क्वेश्चन है जो कि काफ़ी पूछे जाते हैं यूनिवर्सिटी एग्जाम में, जो आपकी यूनिट सेकेंड और यूनिट आपके थर्ड में आपके ये क्वेश्चन आएंगे आपके, तो उन्हें भी यहाँ पर आप तैयार कर लीजिएगा। उनकी कई सारी क्लासेस आपको यूट्यूब पर प्रोवाइड हो जाएगी जिन्हें आप देख सकते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे मेथड यहाँ पर होते हैं। I hope आज की क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर तब भी कोई डाउट कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इसकी जो पीडीएफ है यहाँ पर जो आप भी चारपीट विधि की, इसकी पीडीएफ आपको जो हमारे टेलीग्राम चैनल है maths by A S study Gyan के नाम से आपको वहाँ पर प्रोवाइड हो जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।